याद करिए, जब यादवों का जुटान होता है तो Lalu Yadav मंच से कहते हैं कि यादव टूटे वाला है क्या, यादव को भैंसिया नहीं पटक पाई तो ये लोग क्या पटकेंगे। जो भी उनके विरोधी यादव को तोड़ने का प्रयास करते थे तब Lalu Yadav का यही मंत्र जो है वो सामने आता था और यही भाषण जो है वो सामने आता था कि यादव जो है वो टूटने वाला है, यादव को भैंस जो है वो नहीं पटक पाई तो कोई और क्या पटकेगा। यादव बस एक ही नाम जानता है और वो नाम है Lalu Yadav का। यादव जो वोटर जिसे तोड़ने का सबने प्रयास किया, यादवों को लालू यादव से दूर करने का सभी यादव नेता ने प्रयास किया। उन्होंने ये प्रयास किया कि किसी तरीके से Lalu Yadav का जो बल है उसे तोड़ दिया जाए। यादव वोटर जो आज Lalu Yadav को अपना नेता मानते हैं वो किसी तरीके से खत्म कर दिया जाए। आज हम इसी की चर्चा करेंगे कि वो कौन-कौन नेता हैं जिन्होंने ये प्रयास किया कि किसी तरीके से लालू के यादव वोटर में सेंधमारी की जाए और वो खुद यादव है। बहरहाल, लेकिन उसके पहले नमस्कार, मेरा नाम शशांक पांडे है, आप Janta Junction पर मुझे देख रहे हैं, कैमरे के पीछे विशाल खड़े हैं। और अब हम आपको बताते हैं कि Lalu Yadav जिस तरीके से यादवों पर छत्र राज करते हैं, मतलब वो बताते हैं कि यादव जो है वो किसी से टूटने वाला नहीं है। यादव मतलब कि Lalu Yadav, जितने भी बिहार में यादव हैं वो एक ही नाम जानते हैं, जितने यादव हैं वो एक ही आदमी को अपना नेता मानते हैं और उसका नाम है लालू प्रसाद यादव। हमने ये तस्वीर इसलिए लगाई है कि Lalu Yadav इसी तरीके से जाने जाते हैं, हाथों में लाठी। याद करिए, तेल पियावन लाठी का नारा किसने दिया था? Lalu Yadav ने दिया था। और अब Lalu Yadav का एक और नारा कि चाहे कोई कुछ भी कर ले, यादव टूटने वाला नहीं है, यादव को कोई नहीं तोड़ सकता। और यादव को तोड़ने का प्रयास किन किन लोगों ने किया और वो हम आपको बताते हैं। पहला नाम आता है रामकृपाल यादव। जी हाँ, रामकृपाल यादव जब Lalu Yadav से नाराज हुए तो भाजपा में शामिल हो गए और भा-, भाजपा ने इनको Lalu Yadav को तोड़ने के लिए अपने दल में रखा। उन्होंने सोचा कि रामकृपाल यादव Lalu Yadav के बेहद करीबी हैं। नब्बे के दशक में कहा जाता था कि लालू के दो लाल, राम और श्याम, यानी रामकृपाल यादव और श्याम रजक। श्याम रजक भी जेडीयू में चले गए थे, रामकृपाल यादव भाजपा में चले गए। श्याम रजक की घर वापसी हो चुकी है, रामकृपाल की घर वापसी नहीं हुई है। लेकिन रामकृपाल यादव को Lalu Yadav बहुत मानते थे और रामकृपाल यादव ने Lalu Yadav को तोड़ने का प्रयास किया। रामकृपाल यादव यादवों के नाम पर भाजपा में शामिल हुए और उन्होंने प्रयास किया कि किसी तरीके से मेरे नाम पर सारे यादव भाजपा की तरफ चले आए, यादव वोट जो है वो भाजपा की तरफ चला आए, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। दूसरा जो नाम है वो नाम है साधु यादव। साधु यादव का नाम आता है तो आप सोचते हैं कि अरे ये तो लालू यादव के साले हैं, लेकिन साले है तो क्या हुआ, इन्होंने भी लालू यादव को तोड़ने का प्रयास किया। इन्होंने भी भाजपा से हाथ मिलाकर, यानी बहुजन समाज पार्टी से हाथ मिलाकर यादवों का तोड़ने का प्रयास किया, यादवों के वोट बैंक में सेंधमारी करने का प्रयास किया, लेकिन ऐसा संभव नहीं हो पाया, यादव टूट नहीं पाए। बिहार के यादव लगातार लालू यादव से जुड़े रहे। उसके बाद तीसरा जो नाम है वो है पप्पू यादव। ये भी राजद के नेता, राजद के टिकट पर ये भी सांसद बने और इन्होंने भी प्रयास किया कि किसी तरीके से यादवों को तोड़ा जाए, लालू यादव को कमजोर किया जाए, लेकिन यादव यहां भी नहीं टूटे। यहां और उसके बाद फिर चौथा नाम आता है नित्यानंद राय का। नित्यानंद राय को भारतीय जनता पार्टी बिहार भाजपा की प्रदेश अध्यक्ष बनाती है, क्योंकि उनको ऐसा लगता है कि अगर यादव को आगे बढ़ाएंगे तो यादव हमारे तरफ चले आएंगे लालू यादव को छोड़कर। लेकिन ऐसा हुआ नहीं। लालू यादव को तोड़ने का प्रयास शरद यादव ने भी किया था, लेकिन शरद यादव से भी ये संभव नहीं हो पाया। सबने एक समय में लालू यादव को तोड़ने का प्रयास किया, लेकिन ऐसा नहीं हुआ कि लालू यादव को कोई तोड़ सके, यादव वोट को कोई तोड़ सके, यादव वोट में कोई सेंधमारी कर सके। ये चार नेता मिलकर लालू यादव को कमजोर नहीं कर पाए। शरद यादव भी एक समय में खूब प्रयास किए कि किसी तरीके से लालू यादव को कमजोर कर दिया जाए, लेकिन ये संभव नहीं हो पाया। शरद यादव भी हार मान गए। उसके बाद नित्यानंद राय हो गए, रामकृपाल यादव हो गए, साधु यादव हो गए, पप्पू यादव हो गए। समय समय पर सबने प्रहार किया, सबने लालू यादव को तोड़ने का प्रयास किया, लेकिन ऐसा संभव नहीं हो पाया। भारतीय जनता पार्टी लगातार लालू यादव के यादव वोट पर सेंधमारी करने का प्रयास किया, लेकिन ऐसा हो नहीं पाया। एक व्यक्ति को आप समझिए कि सांसद का टिकट देता है, उसे सांसद बनाता है, लेकिन वो लालू यादव को तोड़ने में असफल रहता है। वो भले ही लालू यादव की बेटी को चुनाव हरा देता है, लेकिन लालू यादव के वोट बैंक में सेंधमारी नहीं कर पाता है। एक व्यक्ति को भारतीय जनता पार्टी प्रदेश अध्यक्ष बनाती है, यहां तक कि केंद्रीय गृह राज्य मंत्री बनाती है, फिर भी वो आदमी यादव के वोट बैंक में सेंधमारी नहीं कर सकता। इसका साफ साफ ये मतलब है कि यादव आज भी लालू यादव के साथ हैं और लालू यादव के साथ ही रहने वाले हैं। और अब लालू यादव ये दिखा चुके हैं कि लगा लो जितना दम लगाना है, यादव को लालू यादव से कोई दूर नहीं कर सकता है। यादव का मतलब होता है Lalu Yadav. यादवों का एक ही नेता है जिसका नाम लालू यादव है, और लालू यादव के बाद अगर कोई यादवों का नेता रहेगा तो उसका नाम Tejashwi Yadav है। और अब सबने प्रयास कर लिया और सब असफल हो गए, और अब सब प्रयास कर रहे हैं कि अब छोड़ देते हैं, यादव जो है वो टूटने वाला वाकई में नहीं है। अब देखिए आगे क्या होता है। 2024 में लोकसभा का चुनाव है, 2025 में विधानसभा का चुनाव है, और इस दरमियान भी प्रयास किया जाएगा कि किसी तरीके से यादव वोट में सेंधमारी किया जाए। और ये देखने वाली बात होगी कि अभी तक जिन यादवों को कोई नहीं तोड़ पाया, क्या फिर से 24 और 25 में कोई तोड़ने के लिए तैयार होगा। बहरहाल आगे देखते रहे क्या होता है। इस खबर में इतना ही, बने रहे हमारे साथ और देखते रहे जनता जंक्शन।